देखिए, मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद और साधुवाद देती हूँ कि आज के समय में आप एक निष्पक्ष होके जिस तरह से जनता की आवाज़ को प्रमुखता से उठा रही हैं तो आप बधाई के पात्र हैं आप लोग। और जिस तरह से ज़मीन, क्योंकि आज क्या हो रहा है कि एक हाईटेक कर रखा है हर चीज़ को, एक हाईटेक कर रखा है तो अपनी बात को कोई मुखरता से अगर उठाता भी है तो वो कहीं ना कहीं आगे जाके दब जाती है। तो आप के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि आप इन इस आवाज़ को, लोगों की आवाज़ को, जनता की आवाज़ को आगे तक आ रही, बढ़ा रहे हैं। तो इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगी मैं। ज़रूरतें हैं चाहे वो पानी हो, क्योंकि पूरी कंडी क्षेत्र में जितने भी हमारे चालीस पचास गाँव हैं, वहाँ लोग पीने के पानी के लिए भी तरस रहे हैं। तो पानी है, सड़कें हैं और स्वास्थ्य केंद्र जैसे मैंने बताया डॉक्टर्स नहीं है, स्कूल की बिल्डिंग्स इतनी ख़राब हैं। साथ ही साथ एक बेरोज़गारी बहुत बड़ी समस्या है हमारे क्षेत्र में, क्योंकि यूथ जो है वो फैक्ट्री है हमारे इसमें सिडकुल जिस तरह से है उस तरह से यहाँ सेलाकुई में फैक्ट्री मानी तिवारी जी का देन है। तो उस उस वजह से वहाँ पे उस वक्त ये साइन हुआ था कि सेवेंटी परसेंट आप लोकल रखेंगे और थर्टी परसेंट बाहर के, लेकिन वहाँ पे भी जस्ट उल्टा हुआ है। तो कहीं ना कहीं हम उसके लिए आवाज़ उठाते रहते हैं। कूड़ा घर एक बहुत बड़ी ट्रेचिंग ग्राउंड वहाँ पे बना है, वो बहुत बड़ी समस्या है जो हज़ारों गाँव से इफेक्टेड हो रहे हैं, वहाँ पे प्रॉब्लम्स हो रही है लोगों को। तो तमाम ऐसी वो है, महिलाओं के पास कोई रोज़गार के साधन नहीं है, क्योंकि महिलाएँ अगर अपना काम निपटा के भी बैठती हैं और वो उनके अंदर योग्यता है वो करना चाहती हैं, लेकिन कोई भी ऐसा कोई काम या ऐसा कोई कुटीर उद्योग वहाँ पे नहीं है कि वो अपना उससे कुछ आर्थिक रूप से सक्षम हो पाए। तो मैं उनके बारे में भी कुछ करना चाहूँगी। जैसे मैंने बताया कि सेलाकुई एक नगर पालिका बनने जा रहा है, उसके बावजूद भी वहाँ इतने गांव हैं जहाँ की वाटर लेवल वाटर लेवल वो बहुत ऊंचा है। उसके साथ साथ उसको हटाना मेरी प्राथमिकता होगी। साथ ही साथ मैं युवाओं के लिए कुछ ऐसे रोज़गार के अवसर वहाँ पे खोलना चाहती हूँ। वो मेरा मुख्य उद्देश्य है मेरा कि युवाओं के लिए रोज़गार, एक ट्रेचिंग ग्राउंड और साथ ही साथ पानी की प्रॉब्लम, क्योंकि पानी के बिना तो कुछ भी नहीं है। महिलाएं इतनी दूर से, इस बार बरसात में आपने देखा लोग नाले खालों से लोगों ने पानी अपने पीने का पानी का यूज़ किया है। तो ये तीन मुख्यतः समस्याएं हैं महिलाओं के लिए। रोज़गार मेरी सबसे बड़ी समस्या है, तो इसके लिए मैं कुछ करना चाहूँगी वहाँ पर।
नमस्कार, मैं श्वेता सिंह स्वागत करती हूं आपका AIPPA में। AIPPA यानी All India Progressive Politics Association, जहां हम बात करते हैं प्रगतिशील राजनीति के लिए, समाज के सरोकारों के लिए और आप तक लेकर आते हैं जनता की सटीक राय। तो आज इस खास पेशकश में मेरे साथ मौजूद है कांग्रेस से लक्ष्मी अग्रवाल, जो कि सहसपुर विधानसभा से अपनी दावेदारी पेश कर रही है। बहुत स्वागत है मैम आपका AIPPA में।
Thank you Shweta ji.
Ma'am, मेरा पहला क्वेश्चन आप से ये होगा कि सहसपुर विधानसभा से आप अपनी दावेदारी पेश कर रही हैं, तो आपके क्षेत्र में यानी कि आपकी विधानसभा में अब तक कितना विकास आपकी नज़रों में हुआ है?
देखिए श्वेता जी, जहाँ तक विकास की आप बात करें तो मुझे ये लगता है कि जब ये सीट पहले रिज़र्व थी और जब ओपन हुई थी उस समय हमारे जो वहाँ पे साधु राम जी माननीय बेचारे स्वर्गीय अब हमारे बीच में नहीं है, लेकिन वो वहाँ से विधायक बने कांग्रेस से और मंत्री बने। उसके बाद, उनके कार्यकाल के बाद मुझे नहीं लगता कि वहाँ पे कोई भी विकास कार्य हुआ है, क्योंकि आज भी उस क्षेत्र में लोग पानी के लिए तरसते हैं, सड़कों के लिए तरसते हैं। वहाँ पे इतनी बुरे हालात हैं, वहाँ पे जो स्वास्थ्य केंद्र है वहाँ पे डॉक्टर्स नहीं है। तो जो बुनियादी ज़रूरतें हैं, जो बुनियादी, उसके लिए लोग तरस रहे हैं, तो विकास कहाँ हुआ फिर? विकास के नाम पे तो ज़ीरो है।
हम्म। इस बार जो कि आप चुनावी मैदान में उतर रहे हैं, तो चुनावी मैदान में उतरने के लिए या आप इस विधानसभा से चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही हैं, तो आपके मेन मुद्दे या जो मेन विकास होगा वो क्या होगा?
देखिए श्वेता जी, मैं दो बार पहले भी इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ चुकी हूँ और इस बार मैं कांग्रेस से टिकट मांग रही हूँ, मेरी दावेदारी है। जहाँ तक मेरी उसकी बात है कि मैं क्या अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिए, मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी से मैंने कहा सबसे पहले जो मूलभूत ज़रूरतें हैं, चाहे वो पानी हो, क्योंकि पूरी कंडी क्षेत्र में जितने भी हमारे चालीस पचास गाँव हैं वहाँ लोग पीने के पानी के लिए भी तरस रहे हैं। तो पानी है, सड़कें हैं और स्वास्थ्य केंद्र जैसे मैंने बताया डॉक्टर्स नहीं है, स्कूल की बिल्डिंग्स इतनी ख़राब हैं। साथ ही साथ एक बेरोज़गारी बहुत बड़ी समस्या है हमारे क्षेत्र में, क्योंकि यूथ जो है वो फैक्ट्री है हमारे समय सिडकुल जिस तरह से है उस तरह से यहाँ सेलाकुई में फैक्ट्री मानी तिवारी जी का देन है, तो उस उस वजह से वहाँ पे उस वक्त ये साइन हुआ था कि सेवेंटी परसेंट आप लोकल रखेंगे और थर्टी परसेंट बाहर के, लेकिन वहाँ पे भी जस्ट उल्टा हुआ है। तो कहीं ना कहीं हम उसके लिए आवाज़ उठाते रहते हैं। कूड़ा घर एक बहुत बड़ी एक ट्रेचिंग ग्राउंड वहाँ पे बना है, वो बहुत बड़ी समस्या है जो हज़ारों गाँव से इफेक्टेड हो रहे हैं, वहाँ पे प्रॉब्लम्स हो रही है लोगों को। तो तमाम ऐसी वो है, महिलाओं के पास कोई रोज़गार के साधन नहीं है, क्योंकि महिलाएँ अगर अपना काम निपटा के भी बैठती हैं और वो उनके अंदर योग्यता है, वो करना चाहती हैं, लेकिन कोई भी ऐसा कोई काम या ऐसा कोई कुटीर उद्योग वहाँ पे नहीं है कि वो अपना उससे कुछ आर्थिक रूप से सक्षम हो पाए। तो मैं उनके बारे में भी कुछ करना चाहूँगी। देखिए, मैंने जैसे कहा कि महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त होना बहुत ज़रूरी है और मेरा ये पूरा पूरा प्रयास होगा कि मैं कि मैंने उससे पहले कुछ किया भी है कि मैंने समूह बना के कहीं पे मशरूम, कहीं पे सिलाई केंद्र, कहीं पे ब्यूटिशन का कोर्स, इस तरह से तमाम समूह मैंने बनाए, कुछ रन भी हो रहे हैं उसमें। तो इस तरह से तमाम छोटे छोटे जो मैंने एक समूह के द्वारा उनको जोड़ा है, कहीं मसाले की पैकिंग का काम उनको दिलवाया, कहीं पे पेन का काम उनको दिलवाया, तो तमाम तरह के जो छोटे छोटे काम है जिसको अपने घर में रह के कर सकती हैं। कई महिलाएँ होती हैं स्वेटर बहुत अच्छा बनाना जानती हैं, मार्केट में देती हैं, तो उनके पास वो योग्यता है लेकिन उनको अच्छा मार्केट नहीं मिल पाता। तो मेरे बहुत सारी योजनाएँ मेरे दिमाग में हैं महिलाओं के लिए, तो निश्चित रूप से मुझे मौका मिलेगा तो मैं उनके लिए ये ज़रूर करूँगी। साथ ही साथ हमारा जो यूथ है, क्योंकि हमारे क्षेत्र में नशे की प्रवृत्ति भी, यूथ जो है वो नशे की तरफ भाग रहा है, कहीं ना कहीं वो अपनी लाइफ को स्पॉइल कर रहा है, तो उस वो भी एक बहुत बड़ी समस्या है। तो जब उनके पास रोज़गार नहीं होगा, बच्चा पढ़ लिख के फ्री घूम रहा है, तो कहीं ना कहीं उसका दिमाग दूसरी चीज़ों पे लगेगा। उन वहाँ पे कुछ ऐसा खेलने का कोई ग्राउंड नहीं, कोई खेल का मैदान नहीं है हमारे स्कूल में, वहाँ हमारे क्षेत्र में, जिसमें वो अपना थोड़ा फिजिकल एक्टिविटी भी कर सके। तो एक बहुत सारी समस्याएं हैं जिनको अभी दूर करना बाकी है।
आपकी विधानसभा में क्या ऐसी मुख्य परेशानी है जिस पे आपकी एकदम सटीक नज़र है कि हाँ अगर मैं विधायक बनती हूँ तो सबसे पहले मैं इस समस्या का समाधान करूँगी, और क्या आपके विधायक ने उस समस्या पे अपनी नज़र डाली या उस पर कुछ विकास या उसका समाधान करने की कभी कोशिश की?
देखिए, जहाँ तक हम विधायक की बात करें, वो अब इस बार वो तीसरी बार की दावेदारी कर रहे हैं, दो टर्म में वो रह चुके हैं। उससे पहले भी भाजपा के विधायक रहे, तीन बार से हमारे क्षेत्र में भाजपा के विधायक हैं। लेकिन आज ट्रेचिंग ग्राउंड, जैसे मैंने बताया कि सेलाकुई एक नगर पालिका बनने जा रहा है, उसके बावजूद भी वहाँ इतने गाँव हैं जहाँ की वाटर लेवल वाटर लेवल वो बहुत ऊँचा है। उसके साथ साथ उसको हटाना मेरी प्राथमिकता होगी। साथ ही साथ मैं युवाओं के लिए कुछ ऐसे रोज़गार के अवसर वहाँ पे खोलना चाहती हूँ। वो मेरा मुख्य उद्देश्य है मेरा कि युवाओं के लिए रोज़गार, एक ट्रेचिंग ग्राउंड और साथ ही साथ पानी की प्रॉब्लम, क्योंकि पानी के बिना तो कुछ भी नहीं है। महिलाएँ इतनी दूर से, इस बार बरसात में आपने देखा लोग नाले खालों से लोगों ने पानी अपने पीने का पानी का यूज़ किया है। तो ये तीन मुख्यतः समस्याएँ हैं महिलाओं के लिए। रोज़गार मेरी सबसे बड़ी समस्या है, तो इसके लिए मैं कुछ करना चाहूँगी वहाँ पर।
जी अ, महिलाएँ सशक्त है और इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन अभी भी अगर मैं महिलाओं की बात करूँ तो कहीं ना कहीं आरक्षण की बात हर कोई करता है और ये भी कहा जाता है कि महिलाओं के लिए 40 प्रतिशत जो है सीट रिजर्व्ड है, पर कहीं ना कहीं इम्प्लीमेंटेशन में कमी है, तो इसके लिए आप क्या कहना चाहेंगी?
देखिए, मैं सबसे पहले ये कहना चाहती हूँ, चाहे कोई भी दल हो, जब तक महिलाएँ आवाज़ नहीं उठाएँगी, क्योंकि सब पार्टी सब बातें करती है। हाँ, कांग्रेस की जब सरकार रही है तो निश्चित रूप से महिलाओं के लिए, चाहे राजीव जी ने 50 परसेंट महिलाओं का आरक्षण पंचायत में दिया है और सोनिया जी ने भी जैसे 33 प्रतिशत आरक्षण राज्यसभा में पास करवाया था, लोकसभा में रह गया था, तो उन्होंने महिलाओं को आगे बढ़ाने के लिए बहुत काम किया है। लेकिन बावजूद उसके आज जो भी पार्टियाँ दावे कर रही हैं कि हमने महिलाओं को ये किया, मुझे लगता नहीं कि धरातल पे कुछ हुआ है। और मेरी महिलाओं से ये अपील है कि जिस तरह से हम उत्तराखंड में रहते हैं, ये उत्तराखंड देन ही महिलाओं महिलाओं और युवाओं की है, तो इसी तरह से एक आवाज़ हर महिला के अंदर से आनी चाहिए। और जब तक वो अंदर से आवाज़ नहीं आएगी, मुझे लगता है महिलाएँ इसी तरह से पीछे धकेली जाएँगी। तो एक आवाज़, एक स्वर में वो उठेंगी तो निश्चित रूप से हर व्यक्ति उनकी आवाज़ सुनेगा और उसका बात को वो आगे तक पहुँचेगी वो आवाज़।
उत्तराखंड की अभी आपने बात करी तो कहीं ना कहीं उत्तराखंड को बनाने में सबसे ज़्यादा महिलाओं का योगदान है, लेकिन कहीं ना कहीं अभी भी महिलाओं को उस तरह से उसके कहीं ना कहीं विकास में वो पीछे रह गई हैं। जो कहना चाहिए कि महिलाओं को जितना ज़्यादा इस सरकार को देना चाहिए था या उत्तराखंड को तोहफे में महिलाओं के लिए करना चाहिए था, तो कहीं ना कहीं महिलाएँ अभी पीछे हैं। तो क्या आपको लगता है आने वाले सही समय में उत्तराखंड को महिलाओं ने बनाया है, तो क्या महिलाओं को एक नया दर्जा या एक नया नाम या एक नई उमंग उत्तराखंड की तरफ से मिलनी चाहिए?
देखिए, जहाँ तक हम महिलाओं को देने की बात कर रहे हैं, महिलाओं को दे रहे हैं ना ये भाजपा उनको घसियारी किट दे रही है, उनको घास काटने के लिए, अरे वो तो खुद काटती हैं, घास तो काटती आ रही है महिलाएँ, अगर उनको देना है तो उनको सशक्त बनाने के लिए कुछ उनको आगे बढ़ाने के लिए काम कीजिए ना। तो कहने का मतलब ये है कि महिलाएँ, देखिए जितने भी पर्वतीय क्षेत्र हैं, स्पेशली उत्तराखंड हो गया, चाहे हिमाचल हो गया, जितने भी पर्वतीय क्षेत्र हैं, यहाँ महिलाएँ इतनी सशक्त हैं कि वो अपना घर भी संभाल सकती हैं, समाज को भी देखती हैं और अपना राज्य भी चला सकती हैं। तो कहने का मतलब ये है कि महिलाओं को थोड़ा सा उनको उनका घर परिवार से वो उत्साह बढ़े, वो कर सकती हैं, बिल्कुल कर सकती हैं, उनके अंदर वो योग्यता है, बस उनको थोड़ा सा मौका देने की ज़रूरत है। तो कहीं जहाँ और जहाँ जहाँ महिलाओं ने काम किया है, जहाँ जहाँ पर महिलाएँ हैं, आप देखिए वहाँ बहुत अच्छा काम किया है, क्योंकि एक महिला किस तरह से घर चलाती है वो सामंजस्य बिठा के काम करती है। आप बताइए किसी महिला पे आज तक भ्रष्टाचार के आरोप आपने जल्दी से नहीं अपने नहीं सुने होंगे, पुरुषों पे लगते आए हैं।
हम्म।
तो वो बहुत ईमानदारी के साथ अपना काम करती है और निश्चित रूप से जिस दिन महिलाएँ आगे बढ़ेंगी उस दिन ये देश और ये समाज जरूर तरक्की करेगा, ऐसा मेरा मानना है।
अ, क्या आपको लगता है आने वाले समय में उत्तराखंड की बागडोर एक महिला के हाथ में आनी चाहिए और मुख्यमंत्री के तौर पर आप एक महिला को देखती हैं और आप खुद भी एक बड़ी दावेदार हैं, सहसपुर का एक बड़ा नाम है, तो क्या आप चाहती हैं या आपने कभी ऐसा सोचा है कि हाँ मैं आने वाले समय में उत्तराखंड के लिए काम करूँ और उत्तराखंड को कहीं आने वाले समय में विकास की पीक पर लेकर जाऊँ?
देखिए, आज हमारे देश की जब प्रधानमंत्री स्वर्गीय इंदिरा गांधी जी बनी थी, जिनका लोहा आज विपक्ष भी मानता है, देश के साथ साथ विदेशों में भी उनका लोहा माना जाता है। तो जब एक महिला उस पद को सुशोभित, आज किस क्षेत्र में महिलाएँ आगे नहीं हैं, स्पेस से लेके कौन सा ऐसा क्षेत्र है, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, किसी भी इंडस्ट्री में आप देख लीजिए महिलाएँ बहुत अच्छा काम कर रही हैं। तो निश्चित रूप से जिस जिस स्टेट में महिलाएँ, चाहे वो मायावती जी रही हों, चाहे वो जयललिता जी रही हों, चाहे वो ममता बनर्जी जी को देख लीजिए, जिस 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 स्टेट को महिलाएँ अच्छे से चला रही रन, जहाँ पे उनका प्रभुत्व है, वो अच्छे से रन कर रही हैं, क्योंकि उनके अंदर वो योग्यता है।
हम्म। हम्म।
तो निश्चित रूप से अगर उत्तराखंड में भी आने वाले भविष्य में एक कमान उत्तराखंड की अगर महिला को मिलती है, वो तो बहुत अच्छे से वो उसमें काम करेंगी।
जी।
और सबसे बड़ी बात, महिलाओं के अंदर सबको साथ लेकर चलने की जो प्रवृत्ति होती है, जो योग्यता होती है, वो जल्दी से अन्य किसी उसमें नहीं होती, वो महिलाओं के होती है, वो लेकर चलती है सबको साथ में।
जी। अ, मेरा आखिरी सवाल ये होगा, अगर सहसपुर की जनता आपको चुनती है तो आप किस मॉडल पर काम करेंगी? अ, आपकी क्या दिनचर्या होगी काम करने की? और अगर अ, जनता जो है आप पर विश्वास करती है तो क्या आप क्या नई प्लानिंग जो है सहसपुर की विधानसभा के लिए बनाएंगे? क्या आप दूसरे विधायकों की तरह ही काम करेंगे या आपका कुछ काम करने का तरीका अलग होगा?
देखिए, सबसे बड़ी बात मैं हमेशा से कहती आई हूँ कि अगर आ, मुझे सहसपुर की जनता मौका देती है और मैं विधायक बनती हूँ तो निश्चित रूप से जो सत्तर विधानसभाएँ हैं उनमें एक विकास के मॉडल के रूप में सहसपुर की कॉन्स्टिट्यूंसी को देखा जाएगा। क्योंकि अभी मैं किसी पद पे नहीं हूँ, कोई पद मेरे पास नहीं है, उसके बावजूद भी मैंने जितना काम मैंने अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में किया है, मुझे नहीं लगता कि सत्तर विधानसभा में ये एक चैलेंज है, सत्तर विधानसभा में भी इतना काम हुआ होगा। जहाँ हर व्यक्ति के हर व्यक्ति के हाथ में काम हो, जहाँ महिलाओं को अपनी बात को कहने के लिए आप सीधे सीधे उनसे डायरेक्ट अपनी बात कह सकते हो, उनके हाथों को रोज़गार हो, युवाओं के पास रोज़गार हो, तो ऐसी कॉन्स्टिट्यूंसी ऐसी ऐसा काम करना चाहिए जहाँ हर व्यक्ति सुखी संपन्न हो। हमारा यही प्रयास रहेगा, मेरा यही प्रयास रहेगा कि मैं अपने क्षेत्र की समस्याओं को दूर करूँ।
जैसे कि मैम आज हमने आपसे बात की, AIPPA ये जो मुहिम चला रहा है प्रगतिशील राजनीति के लिए और महिलाओं के लिए, तो आपको ये हमारी मुहिम कैसे लगी और अगर आप अपनी कोई सुझाव देना चाहेंगी तो वो क्या होंगे?
देखिए, मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद और साधुवाद देती हूँ कि आज के समय में आप एक निष्पक्ष होके जिस तरह से जनता की आवाज़ को प्रमुखता से उठा रही हैं, तो आप बधाई के पात्र हैं आप लोग। और जिस तरह से ज़मीन, क्योंकि आज क्या हो रहा है कि एक हाईटेक कर रखा है हर चीज़ को, एक हाईटेक कर रखा है, तो अपनी बात को कोई मुखरता से अगर उठाता भी है तो वो कहीं ना कहीं आगे जाके दब जाती है। तो आप के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि आप इन इस आवाज़ को, लोगों की आवाज़ को, जनता की आवाज़ को आगे तक आ रही बढ़ा रहे हैं, तो इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगी मैं।
तो ये थी हमारे साथ लक्ष्मी अग्रवाल जी, जो सहसपुर विधानसभा से अपनी दावेदारी पेश कर रही है। तो मैम का यहाँ पर साफ कहना है कि उनके पास सबके लिए योजनाएं हैं, चाहे वो युवा हों चाहे महिलाएं हों, और महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए मैम पूर्ण रूप से अपना हंड्रेड परसेंट देंगी। और उनका साफ कहना है कि सहसपुर यानी कि उत्तराखंड में एक अलग से एक विधानसभा दिखेगी जो कि विकास की चरम सीमा पर होगी। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।